तो आज अपने इस lecture के अंदर discuss करने वाले है recombinant DNA technology आखिरकार होती क्या है ये चाहे आपका university exam हो चाहे आपके कोई भी competition exam हो उसके अंदर ही से related question आते हैं क्योंकि ये जो technique है ये काफी important technique होने वाली है और ये काफी useful भी है और काफी अच्छे से आज आपको समझ में आ जाएगी तो चलिए आज एपन बात करते हैं recombinant DNA technology होती क्या है तो देखे री कॉमिनेंट DNA technology के अंदर करते क्या है देखें कि होती क्या है ये तो ये होती है any animal कोई भी animal है उसके DNA को अदर कोई animal होगा उसके DNA के साथ जो अटेच करने की जो technique होती है उसको क्या बोलते है recombinant DNA technology बोलेंगे और इससे जो अपन को DNA मिलेगा जो hybrid DNA अपन को मिल रहा है उसको बोलेंगे recombinant DNA तो देखें कैसे समझाने की कोशिस किये कि ये कोई एक animal है और ये दूसरा है मतलब ये फर्स्ट अनिमाल है ये सेकिंड अनिमल है इन दोनों से क्या ले लिए आपने DNA को ले लिए और इस DNA को क्या कर दिया आपने अटेच कर दिया जिससे क्या मिल गया आपन को एक hybrid DNA मिल गया क्या एक hybrid DNA मिल गया अब ये जो hybrid DNA मिला है इस पूरी की पूरी प्रोसेस को तो क्या बोलेंगे अपन जब्कि जो अपनको जो hybrid DNA बोला इस hybrid DNA को क्या बोलेंगे recombinant DNA बोल देंगे that's clear तो चलिए इसको अच्छे से समझते है step by step steps पूछ लिए जाते हैं आपसे तो देखिए first step की बात करें तो first step क्या बोलेगा construction of recombinant DNA molecule अपनको क्या करना है first step में जो DNA molecule है उसका formation करना है उसका अपनको निर्मान करना है construction करना है तो अपन क्या करेंगे ये कोई भी एक animal होगा उसका DNA ले लिया दूसरा foragen DNA अपने ले लिया तो क्या करेंगे ये जो जो vector है जो plasmid vector है इसका use करते है क्योंकि जो plasmid vector होता है plasmid जो vector है ये क्या करता है बहुत ही जल्दी replicate हो सकता है बहुत ही जल्दी क्या बना सकता है copies बना सकता है मान लिए अपन को कोई DNA इस DNA के अंदर बहुत ही अच्छे-च्छे features है अच्छे-च्रेक्टर्स है तो इसे DNA को अपन को बहुत ज्यादा amount में चीए तो अपन क्या करेंगे ये जो plasmid vector होगा इसके साथ इसका क्या कर देंगे fuse करा देंगे अच्छच कर देंगे अब इसको जैसी अपन अच्छेष्मेंट करेंगे तो इसको सभसे पहले क्या करेंगे इसको यहाँ से क्या करेंगे cut कर देंगे cut करने के लिए क्या चीए टो RESTRICATION ENGYM चीहेंगे तो RESTRICATION ENGYM द्वारा इसको CUT कर देंगे और इसको क्या कर देंगे याँ, TRANSFER कर देंगे, ATTACH कर देंगे फिर LIGASE ENGYM द्वारा इसको क्या कर देंगे जोड देंगे, जिससे क्या मिल गया है आपन को RECOMINANT DNA BACTIRIUM को ले लिया इसको लेए बेक्टिरियम को बेक्टिरियम के अंदर अपने क्या कर दिया इस डियने को ट्रांसफर कर दिया तो नेक्ट स्टेप में क्या करेंगे ट्रांसपोर्ट इंटू दे होस्ट सेल ये जो रीकॉमिनेंट डियने मोलेक्यूल था इसको transfer कर दिया, transport कर दिया किसके अंदर? host cell के अंदर, bacterium के अंदर जैसे ही इसको क्या किया? इसमें transfer किया तो bacterium caring recombinant DNA molecule ये क्या कर लेगा? इसकी caring कर लेगा ये इसको अंदर ले लेगा अब क्या होगा next step में? next step में होगा multiplication of recombinant DNA molecule अब जो recombinant DNA molecule अपने को मिला है इसमें ये क्या करेगा? बहुत ही जल्दी multiplication होगा इसका replicate बहुत ही ज्यादा copies बनाएगा क्योंकि plasmid vector के अपने बात की थी इसका feature ही क्या है? ये बहुत जल्दी क्या होता है? divide होता है तो ये क्या थी? इसमें क्या बना ली? अपने एक कोलोनी बना ली कितने जल्दी replicate हो गया? next step में क्या होगा? अब ये जो bacterium होगा ये भी तो division करेगा ना तो bacterium होगा host cell है ये host cell भी क्या करेगी? cell division करेगी? sorry, divide करेगी तो next step के अंदर क्या हो रहा है? division हो रहा है host cell का host cell क्या कर दी है? division कर दी है तो host cell दो भागों के अंदर क्या होगी? आगे 2 से 4, 6, 8 ऐसे आगे होता जाएगा तो ये दो cells के अंदर क्या होगी? divide होगी अब ये divide होगी है तो इसके अंदर जो अपना recombinant molecule था ये भी क्या होगा? divide होगी तो ये भी अपन को क्या बुलेगा? बहुत ही ज्यादा amount के अंदर मिलेगा next step की ये दी हपने बात करे तो neymorious cell division क्या करेगा? resulting in a clone ये formation करेगा किसका करेगा? एक colon का है colony बना लेगा अब जैसे जैसे बहुत ज्यादा क्या करेंगे? ये division करेंगे तो division करेंगे तो क्या होगा? जो bacterial colonine होगी जो colony है वो क्या करेंगी? growing कहां करने लग जाएगी? जो solid medium होगा वहाँ पे क्या करेंगी? इसको growing करा लेंगे और जो भी अपन को recombinant DNA मिला है इसको अपन क्या कर सकते हैं? आगे use कर सकते हैं अब इसकी जो tools हैं वो tools क्या है और इसके uses कहां किये जाते हैं? ये सब कुछ अपन आने वाले लेप्सियर के अंदर बात करेंगे आज अपना मेन मकस्स था recombinant DNA technology के steps हैं उन steps को cover करना तो इसके जो notes हैं यहाँ सिरफ समझे notes आपको telegram के उपर available करवा दी जाएंगे वहाँ से आप बढ़ सकते हैं और यहाँ आप समझे तो चलिए next video के अंदर tool के साथ मिलता है Thank you